आजकल अपराधी अपराध करने के नए नए तरीके ढूंढ रहे हैं। ऐसा ही एक मामला सामने आ रहा है मुंबई से, जहां मुंबई पुलिस ने 23 साल के एक युवक को नाबालिग लड़की से शादी करने के लिए उसके आधार कार्ड में जन्मतिथि से छेड़छाड़ करने के आरोप में गिरफ्तार किया है। आरोप है कि युवक ने नाबालिग के आधार कार्ड की जन्मतिथि में इसलिए बदलाव करवाया ताकि उसे बालिग साबित किया जा सके। धोखाधड़ी का पता चला जब युवक और लड़की की शादी 11 अप्रैल को बांद्रा मैरिज रजिस्ट्रार में हुई और बाद में अनिवार्य कानूनी अनौपचारिकता को पूरा करने के लिए उनकी फाइल दहीसर पुलिस स्टेशन भेजी गई, जहां पुलिस ने लड़की के पिता को बुलाया तो लड़की के पिता ने बताया कि लड़की की जन्मतिथि से छेड़छाड़ की गई है, जिसको लेकर उन्होंने केस भी दर्ज करवाया। आपको बता दें, पिता से मिली जानकारी के हिसाब से लड़की की असली जन्मतिथि 7 मई 2006 है, लेकिन युवक ने इसको बदलकर 12 मार्च 2004 करवा दिया था, जिससे लड़की की उम्र 18 साल हो सके और वो उससे शादी कर सके। वहीं अब पुलिस ने आरोपी को अपहरण, धोखाधड़ी, जालसाजी, बाल विवाह के आरोप में गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी को आगे की जांच के लिए न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। साथ ही पुलिस मामले में लड़की और उसके परिवार की भूमिका की भी जांच कर रही है। वहीं दूसरी खबर सामने आ रही है कोटद्वार क्षेत्र से, जहां लाडुआसैण गांव में बाघ ने एक बावन साल के व्यक्ति को निवाला बना लिया। आपको बता दें कि बीरेंद्र सिंह अपने घर से लगे एक गेहूं के खेत में गेहूं काट रहे थे, जिस वक्त बाघ ने उन पर हमला किया। बताया जा रहा है कि लगभग पाँच बजे बावन वर्षीय बीरेंद्र सिंह के ऊपर घर के बगल के खेत में गेहूं की कटाई करते समय तीन बाघों ने हमला बोल दिया, जिससे बीरेंद्र सिंह की मौके पर ही मौत हो गई। आपको बता दें, वन विभाग के गढ़वाल डिवीजन और कॉर्बेट नेशनल पार्क से सटे इस गांव में पांच बाघों की चहलकदमी देखी जा रही थी, जिससे सभी ग्रामीणों में पहले से ही डर बना हुआ था और अब इस हमले के बाद ग्रामीणों में डर और ज़्यादा बढ़ गया है। साथ ही ग्रामीणों ने जल्द ही बाघों का कुछ करने का मांग की है।